वेलकम बैक टो माई चैनल प्रेंड्स आप सब खीक होंगे तो जो लोग नए है उनका मेरी चैनल पर स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए है तो हमारे चैनल को सब्स्प्राइब कर लीजे ताकि आने वाली यूसुल वीडियो आपको मित दिया है और आज की की लिए मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेयर कर दूँ है तो इन दोनों को मैंने अभी मैंने पूरा कम्बाइन फेसल किट्नी मंगाई थी इनकी सिर्फ ये अलग-अलग डिफरेंट टाइप में मंगाई थे ताकि मैं एक बार यूस करके देखूं किसका के अंडर में दौनों पड़े हैं मुझे तो ये एक पार मैं पर्चेस कर लिया तो समझ लीजे आप 5-6 मंत तक ही चुप्टी है कुछ भी नीचे कर सकते हैं अगर आप राई करना चाहें तो आप डिफरेंट टाइप में अलग-अलग पर्चेस कर सकते हैं तो विदाउट आज की वीडियो शूरू करते हैं आज मैं फेसल करने वाली हूं इन दौन की है नहीं तो पहले आपको फेस वास कर लेना अच्छे से आप नॉर्मल वाटर से या फिर आप किसी फेस वास जो आपको सूट करता उसे फेस वास कर लीजिए और मैंने वेबी सॉप से किया एक् कोई भी केमिकल में होता है उसके बाद है टोनिंग के लिए मैंने ये गुलाब जल लिया है गुलाब जल से में अच्छे से अपने नेक और अपने फेस को क्लीन कर लूँगी ताकि जो भी डायट सेल्स वगरा है वो आपके जो भी गंदी है वो साफ हो जाए ते देखिए मैं जाए जञ़ा हाँ नीडि क्कश करता है तोनिंग कम्प्रीट हो चुकिंग है सेकेंड स्टेप है हमारा स्क्रबिंग स्क्रबिंग हमारे जो एंडि तौन जो एंवन करता है अपको ये देके हाँँ थोड़ा सा फक्रब लेकिए आपको ऐसे डॉट डॉट में आपको फेस और अपनी नैक पे अप्लाई कर लेना है इसे स्क्रब कर वीविव मैं अल्रेडी कर चुकी हूँ इस वीडियो की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक में सेयर कर दूंगे आप जाके चेक आउट कर सकते हैं तो आपको ऐसे डॉट करके अब आप हलकी हाथों से आपको इसको रगड़ना नहीं है बहुत ही हलकी हाथों से आपको इसक्रब करना है सर्कुलर मोशन में इस तरीके से मैं स्टैप बता रहे हूं इस तरीके से आप खड़ सकते हैं एक Ó आपको तो आपको इसका हो जाएगा अपने हेड पर और हमें a service निए श्रराक में कि मिए। historian Susie पाइब हमें ऑर ब़ोना में द हेवी अपिक होरट से हिर्ट conos यहांच श्रॉल्क करना है कि इसी अनुअ मोलेगे थैंपी हमें है तयु आपको सब्सक्राइब शेयर को लेंहें बहुत ज्यादा घ्रिप सब्सक्रम को कमा लेकर अपूर इसे लिए help Austria तरते सक्ट्रम बीच dioxे होगी बीच तो आपको हाथों को एक यह दो बात करना है इस्क्रब इंड्रै जो आपकरा करना है अपनी नहीं कुछ आपकरे जो फेस की स्किन है वो इवन टोन लगे यह जो हमारे स्क्रब जो होता है हमारी जो डैट सेल्स है उनको क्लियर करने में और इसकिन को एक्सफ्लोसिक बनाने के लिए आप की बहुत साधा है अच्छा होगा कि आप अगर अगर नैच्ट वेली वेसिस पे रेगुलर वेसिस पे करते हैं तो आप फ्रूट फेसिल ही करें वह आप की स्किन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं क्रियेट करेगा बहुत ज्यादा नैच्रल होता है फ्रूट स्क्रब और फ्रूट फेसियल इसको आप रेगुलर वेसिस पे मंतली या मंतली में आप मन्त में दो टू टाइम्स कर स अच्छे से आपको मिनिममम फाइब तू टैन मिनट सक आपको स्क्रब करना है सर्कूलर मोशन में करना थे हाँ बस अपनी आखों से थोड़ा दूर रखना है आपको इसक्रब आपको तहीं करना है क्यों कि उहां की ज़िए काफी सॉफ्ट होती है तो उसके छिलने के चांस तो यह देखे हमारा स्क्रब भी कम्प्लीट हो चुका है यह देखे आप अच्छे से ट्राई हो चुका है और स्क्रब करने से पहले अगर आप चाहें तो भाप भी ले सकते हैं गया है हुआ है उसके आपका जो इसली स्क्रब है वह और ज्यादा नयच्रुरल को अब आपना अब आपको आपको फेस बहुत लिए कि मैंने फेसर कर लिया है आपको बहुत हल्की हातों से पहुट। अच्छे से पहुच लेना है यह देखे मैंने पहुच लिया है अब आप देख सकते हैं इसक्रबिंग के बाद ही चहरे में काफी ज़्यादा लुका चुका है बहुत ज़्यादा क्लियर हो चुगा है जहरा इविंटों सो हो रहा है अब जो हमारा नेक्स्ट थर्ड स्टैप अब प्रक्षाम के हमारे प्रकु अब आपको यह मैं अब उन हमें को ऊंधिता तो ब्लग कीम अवाट करने में आपकी है करता है को आपको आपको अच्छे से कम से कम ड்경म मिन इसके लिए डिपेंके तो गरें बैर नयांब कर तो चीघ शेली बहाँ प्लाइय यहां प्लेश चीच के लिए ब्लाइम यहां लाग दुद्द करतीattend कि वड़ने लाग यहां दो तो याई हची है यह आपकी skin को long lasting time provide करता है और यह आपकी skin में निखार और चमक दोनों लाता है dead cells से छुतकारा दिनाने के लिए और आपके open pores को मतलब डी clean करने के लिए हमारे जो massage होता है face massage उसका काफी roll होता है और आपकी जो skin है उसको भी even tone करता है और skin related काफी ज्यादा प्रॉब्लम में face massage आपकी काफी ज्यादा important role play करता है और आपके skin massage से आपकी blood circulation है skin को ज्यादा काफी हद तक आपका circular हो जाता है मतलब जो आपका blood circulation clear होता है काफी ज्यादा hydrate होता है आपकी skin की जो problem है जैसे dead cells even tone और मतलब कहीं आपके black hearts हो रहे है इन सब में काफी ज्यादा रोल प्ले करता है आपकी skin में natural चमक लेका आता है तो देखिए face massage भी मेरा complete ही हो चुका है आप देख सकते है अब इसको face massage करने के बाद आपको थोड़ी देर तक मतलब है जब तक बिल्कुल dry हो जाए उसके बाद आपको जाके अपना face wash कर लेना है नॉर्मल वाटर से तो यह हमने face wash कर लिया है अब आपको ऐसे हाथों से तपाते दो अपनी face को dry करना है तो next step हमारा वह है face pack तो यह हमने बायोटीक का face pack मैंने मंगाया था तो अब इसको हम अपलाई करनेंगे अपने face पे यह fruit face pack है इसके जो ingredients इसमें है वह काफी जादा helpful रहते है स्कीन के लिए इसकी जो description box में आपको purchase link provide कर दूंगे Amazon से मैंने purchase किया है आपको यह उंगली में लेके हलके से आपको यह रगड़ना नहीं है आपको बस layer लगानी है आपको एक मोटी layer लगानी है अपने face पे अपने माउथ और अपनी eyes से इसको दूर रखना है और अपनी eyebrows को भी इस पे नहीं लगाना है इसको तो ऐसे ही दीरे दीरे आपको अपने face पे अपनी neck पे और head पे आपको apply कर लेना है इसको अपने face पेक से होगा कि आपकी skin में जो भी गंदीगी है जो भी आप जैसे कि आपकी skin face मसाज हो चुका है toning हो चुकी है और अपने scrub भी हो चुका है तो आपकी screen hydrate हो चुकी है अब आपकी face mask लगाने से यह होगा कि face pack लगाने से आपकी skin tone even होगी आपका color जो है वह फेर होगा face pack लगाने से क्यूंकि आपका जो फेस है आपकी face की skin है वह और बिल्कुल साफ हो चुकी है हर तरीके से तो अगर अब आप face pack लगाते हैं तो उसके बाद आपकी जो इनका glow है वह अलग ही आएगा और काफी ज्यादा आपकी skin tone even होगी और इसके सूख हमें 10 तू 15 मिनट तक आपको यह face pack लगाके लगाना है और एक चीज का ध्यान दखना है जब तक यह face pack लगाके रखते हैं नहीं आपको हसना है और नहीं आपको बोलना है क्यूंकि जब त इसलिए इसको ऐसा नहीं करना है आपको नहीं हसना है नहीं बोलना है अच्छे रिजल्ट अगर आप चाहते हैं तो अगर फेस पेक लाने इस तरीके से नैस्यूल फेस पेक का यूज करने से आपके केली महासिव अगरा की प्रॉबलम दूर हो जाती है संटैन की आपकी प् तो इस अच्छे से पहुंचने के बाद स्की कर नहीं करना है आपको फीन उच्चने के संटा करना है है आपकी जादी टोन सो करीं रहे हैं मेरे ब्लैक हैट्स और डार्क ससरकल का फी हद तक इसकिन क्लियर हो चुकी है भी ज़्यादा workers वान यह बहुत ही जादा लाइट व आपको खुद पता चलेगा कि यह फूट जो फेसियल होता है इसकी के लिए कितना जरूरी होता है कितना मैजिकल होता है आपकी स्किन टोन को एवन करने के लिए आपको एक बेस्ट रिजल्ट देगा तो आपको आज की वीडियो बहुत जादा पसंद आई होगी और आपके लिए काफी जादा यूस्फुल भी रहेगी है आगे बहुत ही जादा यूस्फुल रेमेडी आपके लेके आने वाली हूं व्यूटी से रिलेट है उसके लिए हम लाल कुछ भी अप्लाई नहीं किया है सिर्फ लिप्स्टिक अप्लाई की है आप देख सकते हैं कितना साइन करदाया चेहरा बहुत ही जादा इफेक्टिव रैमेडी है अब इसके बाद में फोड़ा सा सूपने स्कीन को ड्रा होले के पाद में थोरा मॉस्टराइजर अप अपना एक्सपीरियंस में साथ सेर करें तो आशकी वीडियो में बस इतना ही नेक्स वीडियो और फिर मिलेंगे तब तक किलिए बपाए टिक क्या है